हेलो बच्चो तो लाइन सेंड एंगल के नेक्ट वीडियो में आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है चलिए स्टार्ट करते हैं अब हमें एक्सराइज 6.1 को स्टार्ट करना था ठीक है मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया बट वो सेव नहीं हो पाया था उसकी वज़े से तो ये पहले से लिखा हुआ है चलिए कोशन नमबर वन को स्टार्ट करते हैं पहले उससे पहले मेरा नाम है रवीशंकर और आपके इस प्यारे सी यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो कोशन नमर फर्स्ट देखे बचो इसमें अब क्या करना है लाइन सेंड एंगल का सारा इंट्रोडक्शन मैंने दे दिया है कुछ एक्जामपल भी थे वो भी मैंने अप्लोड कर दिया है शुरू की दो वीडियो अगर आपने नहीं देखिए तो आप प्ले लिस्ट में जाके देख लीजिए चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेशन में आपको इस तरीके की एक फिगर दे रखी है ये वाली और इसमें कुछ चीजे गिवन है तो ये चीज गिवन है जो मैंने यहां पर लिखा हुआ है ये देख लीजिए आप फिगर में देखें एक ये वाला एंगल है और एक ये वाला एंगल है इन दोनों का समझो है 70 है और BOD 40 है अब देखिए मैंने इसको यहां पर बना दिया है थोड़ा सा और सिंप्लिफाई करके देखिए ये हो गई AB लाइन आपकी ठीक है जो की हमने यहां पर बनाया यह देखिए यह हो गई AB लाइन और यह हो गई हमारी CD लाइन ठीक है यह AB लाइन और यह CD लाइन यह एंगल आमने सामने के एंगल है और आमने सामने के जो एंगल है वर्टिकल अपोजिट एंगल और यह बराबर होते हैं ऐसा मैंने आपको इंट्रोड़क्टरी वीडियो मैं बता दिया है राइट तो वर्टिकल या पोजिट एंगल होनी के वज़े से यह AOC एंगल और BOD एंगल बराबर होंगे और BOD देखो आपको दिया हुआ है 40 तो obviously AOC भी कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा नाओ यह वाला और यह वाला जो यहां पर BOD और AOC इन दोनों का सम आपको यह देखिए 70 गिवन है तो इसका यूज करेंगे यह तो मैंने यहां पर वर्टिकल अपोजिट एंगल एक्वल होते हैं यहां से देखिए AOC प्लस BOE आपको 70 गिवन है और AOC जो है वो 40 आगया क्योंकि यहां से वर्टिकल अपोजिट एंगल की वज़े से चलिए यह स्टार्ट कर दिया हमने BOE की वैल्यू हमारी कितनी आगी BOE की वैल्यू आगी 30 डिगरी तो हमने BOE भी निकाल लिया यहां पर आप देख सकते हैं यह वाला जो एंगल हो 30 आगया अब आप देख पारे कि यह एक स्ट्रेट लाइन है और स्ट्रेट लाइन के उपर बनी हुई सब ही एंगल का सम कितना होता है 180 होता है आप यहां पर इस चीज को देख सकते हैं इधर देखिए यह तीनों ही एंगल का सम कितना होगा 180 होगा तो आप देखिए AOC, COE, BOE इक्वल टू 180 डिग्री इसको आप बच्चे वैल्यू डालेंगे AOC की और BOE की तो यहां से आपको COE की वैल्यू मिलेगी कितनी 1110 उसके बाद हमने आपको बताया था कि रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है किसी का भी रिफ्लेक्स निकालना है जैसे यहां पर COE का रिफ्लेक्स निकालना है तो 360 में से आप COE को माइनस करेंगे तो आपके पास वैल्यू आजेगी यहां पर 250 तो रिफ्लेक्स एफ सी ओई वैल्यू इतनी आगी हमें यही दो चीज निकालना ही थी आप स्टार्टिंग में देख सकते हैं फाइंड यह दो चीज़े किलियर और साफ साफ और खुला खुला लिखिए आपको सब्जेक्ट के परती एक रुझान जो है और आपका जो इंट्रेस्ट वो बढ़े और चीज़े आपको बहुत अच्छे से किलियर होई आप आगे चलते हैं बचे यह देखिए कोशन नमबर टू का डाइग्राम मैंने पहले से ही बना दिया है आप स्केल का यूज़ करके डाइग्राम बनाईए डाइग्राम सुन्दर बनने चाहिए आपको इंट्रेस्ट आए चीज़ों में आप देखिए बचे यहाँ पर P O Y 90 दे रखा है और आपको find करना c एंगल यह वाले एंगल find करना है मैंने पहले भी बता रखा है जब आपको ratio में दिया हुआ हो तो आप उसको 2X 3X ऐसे X के terms में माल लीजिए आप एक चीज़ देखिए यह हमारी पूरी की पूरी straight line है और इसमें से यह अंगल 90 है मतलब आधा तो यही होगा मतलब A प्लस B की जो value होगी पहले तो यह let कर लो let A बराबर 2X and B बराबर 3X आप देखिए कि A प्लस B A प्लस B यह 90 ही होगा because total 180 होता है यह इधर 90 होगा तो बाकी बचा केतना 90 तो such that 2X प्लस 3X बराबर 90 5X is equal to 90 तो X की value बचे कितना आगया यहाँ पे 90 अपन में 5 आप बोलेंगे sir X की value हमारी आगई 18 डिगरी X की value कितनी आगई हमारी 18 आगई यहाँ पे देखते हैं क्योंकि X की value 18 आगई है तो A की value कितनी आने वाली है A की value 2X है तो 2 x 18 that is 36 डिगरी B की value 3X है that is 3 x 18 equal to 54 डिगरी अब बचे एक चीज ध्यान दीजिए आपको बहुत आराम से यहाँ पे दिख रहा होगा क्या चीज मैं कहना चाहरा हूँ यह जो MON जो line है यह एक सीधी line है मतलब यहाँ पर अगर हम बनाए इसको यह वाली line, MON line जो कि एक सीधी line है और उस पर कहीं न कहीं यह एक line जा रही है X वाली, यह M है, यह O है, यह N है तो मैंने बता रहा है, मैं क्या कहना चाहरा हूँ यह सीधी line है, इस पर जितने भी angle होंगे सबका sum 180 होने वाला है क्योंकि यह एक straight line है और straight line पर जितने भी angles बनेंगे सबका sum करोगे, तो 180 हो जाएगा बाकी यह adjacent angle है और 180 degree है, तो इसको linear pair हम कह सकते है ठीक है, adjacent angle having sum 180 degree is linear pair चलिए तो बच्चे इसका मतलब क्या है angle B plus angle C करेंगे क्योंकि यह angle B है और यह angle C है यह 180 degree आ जाएगा और B की value अभी देखिए हमने निकाला है 54 degree, यहाँ पे 54 degree put करेंगे और यहाँ से हमें C की value 180 minus 54 आते हुए दिखेंगी तो यह आजाएगा आपका 126 degree, यह C की value हमारी होगी बहुत प्यारा, बहुत आसा question है, बहुत सुंदर सा question है आप इसको जो है अच्छे से लिखिए और अच्छे से चीज को समझिए ठीक है, चलिए, next question पे आते है question number 3, exercise 6.1 new NCRT के according राइट, चलिए, third question पहले, प्यारे से scale से मैं इसका diagram ड्रॉ करूँँगा यह देखिए यहाँ पर और फिर आपको समझाऊंगा के question में क्या कह रहा है scale से diagram बनाते है diagram थोड़े सुंदर बनेंगे और हमें पढ़ाई करने में बहुत मज़ा आता है देखिए यह P, Q, R यह होगे बच्चे S यह होगे बच्चे T देखिए इसमें क्या कह रहा है कि angle P, Q, R बराबर angle P, R, Q पहले figure में हम देखते है P, Q, R कौन सा angle कह रहा है यह वाला angle कह रहा है और P, R, Q मतलब यह वाला angle दोनों triangle के अंदर वाले angle है यह given है बच्चे यह आपको given है आप question देख सकते हैं आपके सामने NCRT आप खोल के रखिए to prove prove क्या करना है prove करना है P, Q, S, बराबर P, R, T यह prove करना है मतलब अंदर वाले angle equal है और यह बाहर वाले angle को equal proof करना है तो आप ध्यान से देखिए पिक्चर को आधा ही देखिए जैसे यह हटा लिजिए तो यह एक straight line दिख रही है आपको बचे यह एक straight line दिख रही है यह सर दिख रही है इसके उपर यह एक ray है तो यहाँ पे दो angle हो गई राइट, ओके देखो यह equal है न इसको आप एक काम करो यह X माल लो ठीक है आप कुछ भी मान सकते X माल लिए हम X माल लिए हमने क्योंकि दोनों equal है इससे काम और असान हो जाता है चलिए यह वाली भी एक straight line दिख रही है सर इसमें तो यह देखो यह X है और यह चलो P, Q, S ठीक है इधर R है इधर देखिया इस पे ray ऐसी है P, R, T इसमें यह वाला angle X है और इधर वाला angle का नाम हम लिख लेंगे नाव देखिया आप बचे यहाँ पर क्या होने वाला है P, Q, S angle P, Q, S plus angle P, Q, R जो की X के बराबर है बराबर 180 degree इधर देखते हैं X plus P, R, T X plus angle P, R, T बराबर 180 degree आप यहाँ पे bracket में लिख सकते हैं यह linear pair है यहाँ पर भी यह linear pair है ठीक है तो देखो क्योंकि यह दोनों ही यह 180 के बराबर है यह भी 180 के बराबर है अगर मैं equation 1 इसको लिख लूँ और इसको equation 2 लिख लूँ हम कह सकते हैं from 1 and 2 angle P, Q, S plus X बराबर X plus angle P, R, T X से X कट गया angle P, Q, S बराबर angle P, R, T यह चीज हमें प्रूफ करनी थी तो hence proved राइट बच्चे, ओके चलिए अब next question की तरफ बढ़ते हैं now question number 4 question number 4 question number 4 में पहले एक सुन्दर सा diagram हम बनाते हैं चलिए इस तरफ से बनाते हैं इस बरी एक सीधी line खीचनी है हमें ओके उसके बाद एक line ऐसे खीचनी है ओके और उसके बाद बचे एक line ऐसे खीचनी है A B C D यह O यह angle X यह angle W यह angle Z और यह angle Y ठीके यह देखो यह हमारा प्यारा सा diagram बन गया ओके इसमें आप प्रूव एक सेकेड गीवन क्या है गीवन है बचे गीवन है हमें X प्लस Y इक्वल टू W प्लस Z यह चीज गीवन है ठीक है ओके तो प्रूव तो प्रूव A, O, B is a line A, O, B is a line देखिए जरा A, O, B यह जो है एक line है यह को line हमने बनाई यह हमें दिखतो रही है लेगिन इस चीज को प्रूव करना है बहुत आसान है बहुत आसान है देखिए A, O, B, line कब प्रूव होगा जब यह प्रूव हो जाए कि यह X प्लस Y और X प्लस Y का सम 180 डिग्री है या फिर यह एक linear पे रहे यह सम अगर हम प्रूव कर देते हैं तो काम हमारा बन जाएगा तो यह बहुत आसान है बच्चे यह देखो एक सेंटर के चारो बगल एंगल की बात करें जैसे माल लो एक लाइन खीच लो तो यह पूरा का पूरा जो एंगल बनता है वो complete एंगल है और इसका सम कितना होता है 360 डिग्री होता है introductory वीडियो में मैंने यह सब चीज़े डिटेल में डिसकस की होई है आप उसको जाके refer कर सकते हैं ठीक है तो देखिए यहाँ पर O के चारो पगली कौन-कौन से एंगल X, Y, Z, W सारे एंगल है तो देखिए X प्लस from figure हम क्या लिख सकते हैं from figure X प्लस Y प्लस W प्लस Z बराबर 360 डिग्री ठीक है आप ब्रैकेट में चाहे तो लिख देएं complete एंगल ऐसे आप mention कर सकते हैं ठीक है complete एंगल अब देखिए बचे X प्लस Y और W प्लस Z तो बराबर है तो इसका मतलब है अगर मैं W प्लस Z को X प्लस Y ही लिख दो तो कोई इशू नहीं है मुझे तो अरे क्योंकि यह देखिए नहीं यहाँ पे यह चीज equal है given है न यह तो X प्लस Y X प्लस Y बराबर 360 डिग्री ठीक है अगर मैं आपसे पूछूं कि एक एपल प्लस दूसरा एपल कितने एपल तो आप कहेंगे सर दू एपल तो एक X प्लस Y प्लस दूसरा X प्लस Y तो 2 टाइम्स X प्लस Y आप अगर एड करने में दिक्कत होती है तो आप ऐसे समझ सकते हैं ठीक है आप कोई कोई object मान सकते हैं उसको तो आप आसानी से एड कर पाएंगे और जो बच्चे easily कर पाते हैं तो उनके लिए तो कोई issue ही नहीं है X प्लस Y बराबर 180 डिग्री X प्लस Y बराबर 180 डिग्री So अभी अगर याद हो आपको मैंने linear pair axiom बताए थे आप second वाली वीडियो में मैंने वो चीज बताई थी ये देखे यहाँ पर ये चीज If the sum of two adjacent angles are 180 degree then the two non-common arms of the angle is line तो हम from linear pair axiom है नहीं Hence by linear pair axiom We can say A.O.B. is a line A.O.B. क्या है? एक line है हम linear pair axiom का use कर सकते बच्चे इस तरीके से question number 4 हमारा खतम होता है Now next question की तरफ चलते हैं question number 5 question number 5 है पहली exercise में सिर्फ 6 question है बस 2 question और रहागे ठहरे रखिए वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को like कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ share कर लो channel को भी subscribe कर दो so that की मुझे भी मज़ा आए और भी वीडियो बनाने में further ठीके बच्चों चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए इसमें भी आपको figure देई रखा है तो सबसे पहले मैं यहां पर figure draw करूँगा यह देखिए एक line हमने खीच ली बहुत प्यारी सी सुन्दर सी आपको scale वगएरे साफ सुतरा काम करेगी ने तो आपको खुदी मज़ा आएगा आपको questions करने मज़े आएगे और चीजे ज़ादा समझ में आती है साफ सफाई से काम करने प्यापको चीजे ज़्यादा समझ में आएगी बहुत मज़ा आएगा आहां आहां यह मैथ मुझे क्यों समझ नहीं आती है जबकि सब को समझ में आती है देखिए given है P O Q एक line है और Ray O R is perpendicular यह जो O R न बच्चे यह perpendicular है तो perpendicular का क्या मतलब है यह देखिए जैसे सीधी line है इसके ओपड 90 degree का angle बनता है न यह इसको हम perpendicular कहते है यह भी 90 और यह भी 90 तो यह कितना हो गया बच्चे यह हो गया 90 बाकि इधर वाला भी 90 ही है वो 92 में स्प्लेट हो गया चलिए एक चीज़ता में गीवन है O S is another ray lying between rays O P and O R ठीक है ओकी यह हो गया चलिए देखिए To prove बहुत अच्छा question है और very important question है आप mark कर सकते है अपनी book पे Angle R O S बराबर 1 by 2 Angle Q O S minus Angle P O S देखिए बच्चे बहुत easily proof हो जाएगा देखिए आप ध्यान से देखिए मैं दो equation बनाऊंगा और उससे काम हमारा हो जाएगा सबसे पहले यह देखिए अगर हम पूरा का पूरा यह देखिए कि P O R एक सेकेंड हमें क्या क्या चाहिए इसमें R O S कहा है यह बीच वाला है Q O S कहा है Q O S यह पूरा मतलब यहां से लेगिए और P O S यह सारा है हार टाइप के एंगल से हमें डील करना है तो बच्चो यह देखो जरा अगर हम बात करें कि यह R O P या फिर P O R एंगल है कितने का P O R एंगल से हैं 90 डिगरी का क्यों 90 डिगरी का है देख रहें एक हाफ 90 का यह वाला तो यह बचा हुआ भी तो 90 का ही होगा अब क्योंकि P O R दो एंगल में स्प्लेटीड है तो एक है P O S अब प्लस एक है R O S बराबर 90 डिगरी ठीक है चलिए या तो इसको ऐसे लिख लो R O S बराबर 90 माइनस P O S ठीक है ऐसे लिख लिजी आप आप इसको एक्वेशन नंबर 1 भी लिख सकते हैं नाओ आप इधर देखिए यह वाला एंगल देखिए जरा Q O S वाला एंगल Q O S कितना है यह Q O S में एक तो यह एंगल है और एक यह एंगल है तो एक है R O Q एंगल R O Q अब प्लस एक है R O S R O Q बच्चे हमारे पास 90 डिगरी का एंगल है तो इसको आप डिरेक्ट 90 लिख दीजिए यहाँ पर प्लस R O S ठीक हैं? अब जरा देखिए ध्यान से R O S की वैल्यू हमने यहाँ से 90 90 माइनस P O S यहाँ पर पुट कर सकते हैं ज्यान से दोखो Q O S बराबर 90 प्लस R O S की वैल्यू कितनी 90 माइनस P O S 90 माइनस P O S ठीक है? ओके इसकी वैल्यू हमें पुट नहीं करनी क्योंकि यह एंगल हमें चाहिए प्रूफ वाले स्टेटमेंट में आप देख सकते हो यह देखिए तो हम पुट नहीं करेंगे तो हम क्या करेंगे? यहाँ से हम एक और एक्वेशन बना लेते हैं R O S की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आप देखिए ध्यान से R O S की वैल्यू यह इस साइड लेके आओ गए तो Q O S माइनस नाइनटी हो जाएगा? यहाँ से ध्यान से देखो Q O S माइनस नाइनटी तो एंगल Q O S माइनस नाइनटी ठीक है? यह हमारी बच्चे दूसरी एक्वेशन हो गए स्वारी फॉर काटा पिटी सरने गंदा कर दिया काम चलिए कोई बात नहीं देखो बच्चे दो एक्वेशन हो गई अब हम क्या करेंगे? एड करेंगे एड करेंगे एक्वेशन 1 एड एक्वेशन 2 देखो R O S प्लस R O S चलिए लेफ्ट साइड वाले को लेफ्ट साइड में एड करेंगे राइट साइड वाले को राइट साइड में इसमें गलती नहीं करेगा कोई भी कोई गलती नहीं करेगा इसमें एक सकिंद हमी कर रहे हैं Q O S माइनस 90 ठीक यह देखें हमने पूरा लिख दिया R O S दोनों लेफ्ट साइड में तो दोनों को लेफ्ट साइड में ये राइट साइड में ये राइट साइड में तो दोनों को राइट साइड में देखो 90 से 90 कट रहा है बेटा और R O S प्लस R O S वही एक एपल प्लस दूसरा एपल दो एपल सर ये minus में ये plus में तो plus वाले को पहले लिखो ठीक है अब ये देखो r o s ये two इदर multiply में इस side जाके divide में हो जाएगा चलिए जी क्या हमारा यहाँ पे proof हो चुकी है चीज़े हन जी sir बिल्कुल proof हो गई है देख लेंगे एक बारी अच्छे से आप notes बनाईए screen छोटी है मैं ऐसे दिखाता हूँ इसको पूरा एक साथ दिखेगा देखो दिख रहा है आप चाहे तो screenshot ले सकते हो इस चीज़ का बच्चे राइट ओके next question पर जाते हैं आखरी question है इसको चलिए जल्दी जल्दी कर लेते हैं तो उसका भी link कोशिश करूँगा कि डाल देने का जिसको notes download करने है notes भी download कर सकते है ठीक है ओके चलिए इसका देखो diagram जो है given नहीं है तो हमें diagram बनाना है x, y, z 64 degree का है 64 degree देखिए कुछ-कुछ ऐसा बनेगा यह 64 degree acute angle बन गया हमारा यह कितना है 64 degree है x, y यह देखो यह हो गया यहाँ पर y यह x और यह z तो x, y को कह रहा है कि produce करो मतलब आगे तक ले जाओ ठीके लेके आगे x, y produce to point p p तक draw a figure from the given information if ray y, q y, q ray है एक जो कि by set कर रहा है z, y, p को तो यह वाला angle और यह वाला angle आपसमें बराबर है क्योंकि by set बोला है बिटा find करना है find करना है x, y, q and reflex reflex q, y, p यह दो चीज़े बताने हैं ध्यान से देखो यह दोनों equal है तो इन दोनों को x, x ले लो यह x ले लो, यह x ले लो ठीक है तो आप ध्यान से देखे कि यह पूरी straight line है इस पूरी straight line पर जितने भी angle है सबका sum कितना होगा 180 होगा yes sir देखो x, y, p is straight line straight line तो इसका मतलब यह 64 plus x plus x बराबर 180 होगा क्योंकि straight line पर जितने भी angle बनते सबका sum 180 होता है तो यह देखे 2x equal to 180 minus 64 तो 116 तो x की value कितनी होगी बच्चे 58 degree x की value कितनी होगी 58 therefore x, y, q है अरे x, y, q देखो नहीं यहाँ पर x, y, q x, y, q का मान कितना है 64 plus में x 64 plus 58 6, 5, 11, 8 112 degree ठीक है now q, y, p कितना है angle q, y, p आप देखे diagram में q, y, p x के बराबर ही है ठीक है ध्यान से देखो यह diagram पूरा दिखा देता हू q, y, p देखो x के बराबर है तो यह x कितना आया है हमारा 58 degree आया है तो यह 58 degree हो जागा लेकिन हमें क्या निकालना है हमें बच्चे reflex निकालना है reflex निकालना है q, y, p reflex के लिए क्या बताया था 360 में से वही angle माइनस कर दो जिसका reflex निकालना है 360 माइनस 58 और यह आ जाएगा 302 degree तो बच्चो 6.1 आपकी खतम होती है यह देखिए पूरा इसको ऐसे देख सकते आप लोग तो यहाँ पे इस वीडियो को खतम करते वीडियो बहुत लंबी होगी नेक्स एक्सरसाइस के लिए नेक्स वीडियो देखिए प्लीज वीडियो को लाइक करो यार बच्चो धन्यवाद